नमस्कार दोस्तों, paper hacker यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम देखने वाले हैं बीए फर्स्ट ईयर में फर्स्ट सेमेस्टर में सेकंड यूनिट का फोर्थ क्वेश्चन। इससे पहले के क्वेश्चन मैं दे चुका हूं, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो आइए देखते हैं आज का क्वेश्चन। क्वेश्चन है, प्रत्यक्षात्मक स्थिरता से आप क्या समझते हैं? यानी कि प्रत्यक्षात्मक स्थिरता से आप क्या समझते हैं? या यही क्वेश्चन दूसरे तरीके से पुट कर सकता है, जैसे कि प्रत्यक्षात्मक भ्रम का क्या अर्थ है। ठीक है, भ्रम के प्रकारों का वर्णन कीजिए। हमसे क्या पूछ रहा है? भ्रम के प्रकारों का वर्णन पूछ रहा है। इस क्वेश्चन को और एक तरीके से मतलब पूछ सकता है, प्रत्यक्षात्मक भ्रम से आप क्या समझते हैं, भ्रम के सिद्धांतों का उल्लेख कीजिए। ठीक है, ये आपसे एक क्वेश्चन कई तरीके से पूछ सकता है। ठीक है, आपको लिखना क्या है वो मैं बताऊंगा। ठीक है, तो आइए इसका उत्तर देख लेते हैं, क्या है इसका उत्तर। ठीक है, प्रत्यक्षीकरण की एक विशेषता यह है, इसके द्वारा हमें वस्तुओं की भौतिक परिस्थितियों में परिवर्तन के बाद भी उनका प्रत्यक्षीकरण समान रूप से होता है। यानी कि जो भौतिक वस्तुएं हैं वो किसी परिस्थिति में अगर परिवर्तन भी हो जाती हैं तो उनका प्रत्यक्षीकरण होता है वो समान रूप से होता है। अन्य शब्दों में यह कहा जा सकता है कि वस्तुओं या उद्दीपकों की परिस्थितियों में यद्यपि परिवर्तन हो जाता है। क्या कह रहा है कि वस्तुओं या उद्दीपकों की उपस्थित परिस्थितियों में परिवर्तन हो जाता है, ठीक है, परंतु फिर भी उनके प्रत्यक्षीकरण में कोई परिवर्तन ना होकर स्थिरता बनी रहती है। वस्तुओं में, उनके उद्दीपकों में भले ही चाहे परिवर्तन हो जाता हो, लेकिन प्रत्यक्षीकरण में कोई परिवर्तन नहीं होता। इसके ही प्रत्यक्षात्मक स्थिरता कहा जाता है। यानी इसको ही क्या कहा जाता है? प्रत्यक्षात्मक स्थिरता कहा जाता है इसको ही। स्ट्रेन तथा उसके साथियों ने, स्ट्रेन कौन था? मनोवैज्ञानिक, और उनके कई साथियों ने कहा है भिन्न भिन्न परिस्थितियों में उद्दीपकों को लगभग समरूप ढंग से प्रत्यक्षीकरण करने की प्रवृत्ति को प्रत्यक्षात्मक स्थिरता की संज्ञा दी जाती है। ठीक है, आगे चलते हैं, प्रत्यक्षात्मक स्थिरता के प्रमुख निम्न कारक। ठीक है, अब देखना हमको यह प्रत्यक्षात्मक स्थिरता के कारण कौन कौन से हैं। ठीक है, पहला है, हमें प्रत्यक्षात्मक स्थिरता का अनुभव इस कारण से होता है क्योंकि प्रत्यक्षीकरण किए जाने वाले उद्दीपक का अपनी पृष्ठभूमि के साथ एक निश्चित तथा स्थिर संबंध होता है। अब आप यहाँ पे सोच रहे होंगे उद्दीपक क्या है। उद्दीपक है जैसे कि हमको नौकरी लेना है, ठीक है, जैसे कि भर्तियां नहीं आती हैं उससे पहले हम लोग बहुत कम पढ़ाई करते हैं, कहते हैं जब भर्तियां आएंगी तब करेंगे। ठीक है, जब भर्तियां आ जाती हैं तो वो आपका उद्दीपक, भर्ती आपका क्या हो जाता है, उद्दीपक हो जाती है, उसके अनुसार आप तैयारी करने लगते हैं। ठीक है, इस संबंध के कारण परिस्थिति में परिवर्तन होने के बाद भी व्यक्ति किसी उद्दीपक को पहले के समान ही देखता है। क्या करता है, परिस्थिति में परिवर्तन होने के बाद भी किसी उद्दीपक को पहले के समान ही देखता है। कौन देखता है, व्यक्ति देखता है। ठीक है, सेकंड है, हम लोगों में किसी उद्दीपक के प्रमुख गुणों को चुन लेने की तीव्र प्रवृत्ति पाई जाती है। क्या है, हम लोगों में क्या पाया जाता है, उद्दीपक के गुणों को चुन लेने की तीव्र प्रवृत्ति, बहुत तेज ही प्रवृत्ति पाई जाती है, बहुत जल्दी से हम देख लेते हैं, चुन लेते हैं उसमें से, जिससे वह उद्दीपक यदि हमारे सामने कुछ विकृत रूप में भी आए तो हम उसका प्रत्यक्षीकरण पहले के ही समान कर सकें। क्या है, हम विकृत मतलब अलग रूप में आए तो उसका हम प्रत्यक्षीकरण क्या है, पहले के ही समान कर सकें। ठीक है, प्रत्यक्षात्मक स्थिरता उद्दीपक की अवस्थाओं पर निर्भर करती है। जो प्रत्यक्षात्मक स्थिरता है वो उद्दीपक की अवस्था, उद्दीपक की अवस्था कैसी है उस पर निर्भर करती है। यदि उद्दीपक की अवस्थाओं में पर्याप्त परिवर्तन कर दिया जाए, क्या कर दिया जाए, उद्दीपक की अवस्थाओं में पर्याप्त परिवर्तन कर दिया जाए तो प्रत्यक्षीकरण में इस तरह की स्थिरता नहीं होती है। प्रत्यक्षीकरण में कोई स्थिरता नहीं होती है। प्रत्यक्षात्मक स्थिरता को मूलतः दो भागों में बांटकर अध्ययन किया गया है। इसके कितने भाग हैं, दो भाग हैं। दो भागों में बांटकर इसका अध्ययन किया गया है। कौन कौन से हैं, आइए देखते हैं।
पहला है वस्तुओं से संबंधित स्थिरता। पहला क्या है? वस्तुओं से संबंधित स्थिरता। इसमें वस्तुओं के आकार तथा रूप से संबंधित स्थिरता आती है। क्या आती है? वस्तुओं के आकार तथा उनके रूप से संबंधित स्थिरता आती है, ठीक है। उनके वस्तुओं से संबंधित होगी, आकार से संबंधित होगी, वैसी स्थिरता आती है। अगला है वस्तुओं के गुण संबंधी स्थिरता। इसमें उस स्थिरता को रखा जाता है जो वस्तु के विशेष गुण अर्थात रंग, चमक आदि से संबंधित होती है। किससे होती है? रंग से, चमक से और उस वस्तु के गुण से संबंधित होती है, ठीक है। प्रत्यक्षात्मक भ्रम। अब देखते हैं प्रत्यक्षात्मक भ्रम क्या होता है। अंधेरे में रस्सी को सांप समझना ही प्रत्यक्षात्मक भ्रम है। क्या? अंधेरे में रस्सी को सांप, रस्सी पड़ी है रास्ते में, आप उसको सांप समझ रहे हैं, तो क्या है ये? प्रत्यक्षात्मक भ्रम है। आपके अंदर भ्रम है कि वो सांप है, लेकिन है क्या? रस्सी। अन्य शब्दों में अशुद्ध प्रत्यक्षीकरण को ही भ्रम कहा जाता है। क्या? अशुद्ध प्रत्यक्षीकरण को हम क्या देख रहे हैं? सही चीज को गलत रूप में देख रहे हैं, अशुद्ध रूप में देख रहे हैं, ठीक है। तो क्या है? प्रत्यक्षीकरण है। और भाई क्या है? भ्रम है, ठीक है। हमारा प्रत्यक्षीकरण सदैव यथार्थ नहीं होता। हमारा प्रत्यक्षीकरण यथार्थ का मतलब है जैसा होना चाहिए वैसा नहीं होता, ठीक है, यानी कि उचित नहीं होता, ठीक है। और प्रत्यक्षीकरण की यह अशुद्धि भ्रम कहलाती है। यही अशुद्धि प्रत्यक्षीकरण की क्या कहलाती है? भ्रम, ठीक है। पेज के अनुसार, पेज कौन? मनोवैज्ञानिक। मनोवैज्ञानिक के अनुसार क्या है? भ्रम एक वास्तविक संवेदनिक अनुभव का अशुद्ध प्रत्यक्षीकरण है। भ्रम क्या है? एक वास्तविक संवेदनिक, वास्तविक और संवेदनिक अनुभव का अशुद्ध प्रत्यक्षीकरण है, ठीक है। समझ में आ गया भ्रम क्या है? यदि कोई व्यक्ति पेड़ की झुकी हुई टहनी को सांप समझता है, क्या करता है? पेड़ की झुकी हुई टहनी को क्या समझता है? सांप समझता है, तो यह उस टहनी का अशुद्ध प्रत्यक्षीकरण है। टहनी का क्या है? अशुद्ध प्रत्यक्षीकरण है। यदि कोई व्यक्ति झुकी हुई टहनी को सांप समझ रहा है, ठीक है, यही भ्रम का एक उदाहरण है। यही क्या हो जाता है? यही हो जाता है भ्रम। इस प्रकार भ्रम की निम्नलिखित दो विशेषताएं स्पष्ट होती हैं। भ्रम की क्या दो विशेषताएं हैं, आइए देखते हैं कौन कौन सी हैं।
पहली विशेषता है भ्रम एक प्रकार का प्रत्यक्षण है, ना कि अप्रत्यक्षण। भ्रम क्या है? प्रत्यक्षण है, ना कि अप्रत्यक्षण। इसे भ्रम इस कारण कहा जाता है क्योंकि इसमें जो प्रत्यक्षण होता है वह पहले हुए प्रत्यक्षण से भिन्न होता है। जो पहले प्रत्यक्षण हो जाता है उससे अलग होता है, भिन्न होता है। ठीक है, अगला है क्योंकि भ्रम एक प्रकार का प्रत्यक्षण है अतः भ्रम के लिए उद्दीपक का होना आवश्यक है। भ्रम के लिए किसका होना आवश्यक है? उद्दीपक का होना आवश्यक है। अब हम देखेंगे भ्रम के प्रकार। ठीक है, मनोवैज्ञानिकों ने भ्रम का अध्ययन कुछ विशेष प्रकार की रेखाओं तथा कोणों के आधार पर किया है। इस प्रकार के भ्रम को ज्यामितिक भ्रम कहा जाता है। ज्यामितिक भ्रम के प्रमुख प्रकार निम्नवत हैं। यानी ज्यामितिक जो भ्रम है उसके बहुत से प्रकार हैं। कौन कौन से हैं? पहला है म्यूलर लायर भ्रम। पहला कौन सा है? म्यूलर लायर भ्रम। इसमें इसमें एक तीर रेखा तथा दूसरी पंख रेखा होती है। एक कौन सी होता है? तीर रेखा होती है, और दूसरी कौन सी होती है? पंख रेखा होती है, जिनकी लंबाई बराबर होती है। जिनकी लंबाई क्या होती है? बराबर होती है। ठीक है, परंतु व्यक्ति तीर रेखा को पंख रेखा से छोटा समझता है। तो ये क्या है? भ्रम है। तीर रेखा को पंख रेखा से क्या समझता है? छोटा समझता है। विकेटर, विकेटर मनोवैज्ञानिक के अनुसार सभी सभ्य समाजों में यह भ्रम पाया जाता है, परंतु कुछ आदिम, आदिम मतलब आदि मानव, जो पहले की आदि मानव जो पीढ़ी थी वहां से जातियों में यह नहीं पाया जाता है। ठीक है, पोजो भ्रम, इसमें ऊपर पड़ी रेखा नीचे पड़ी रेखा से बड़ी मालूम होती है। यानी कि जो ऊपर पड़ी रेखा और जो नीचे पड़ी रेखा इससे क्या बड़ी मालूम होती है, बड़ी, लेकिन है क्या इनकी लंबाई क्या है? बराबर है। यद्यपि ये रेखाएं बराबर लंबाई की होती हैं। ठीक है, पड़ा खड़ा भ्रम देखते हैं। पड़ा खड़ा भ्रम, इसमें खड़ी रेखा पड़ी रेखा से बड़ी लगती है। यानी खड़ी रेखा है और ये खड़ी रेखा है और ये पड़ी रेखा है, तो क्या इसका रहा है इसमें खड़ी रेखा, ये वाली रेखा पड़ी रेखा से बड़ी लगती है, इससे ये वाली रेखा बड़ी लगती है, यद्यपि इनकी लंबाई बराबर होती है। ठीक है, तो ये किस कारण होता है? भ्रम के कारण होता है।
जास्ट्रो भ्रम, इसमें एक दूसरे के बिल्कुल जोस्ट्रो भ्रम, जोस्ट्रो भ्रम क्या होता है ये देखते हैं ना। इसमें सॉरी, इसमें एक दूसरे के बिल्कुल समान पैटर्न होते हैं, यानी एक दूसरे क्या होता है, बिल्कुल समान पैटर्न होते हैं, परंतु ऊपर का पैटर्न नीचे के पैटर्न से छोटा दिखाई पड़ता है। पैटर्न तो होंगे समान, लेकिन क्या है, ऊपर का जो पैटर्न है नीचे के पैटर्न से क्या दिखाई देता है, छोटा दिखाई पड़ता है। ठीक है, अगला है डेलवो भ्रम। इसमें दो समान वृत्तों को दो परिस्थितियों में रखा जाता है, यानी दो समान वृत्त होते हैं उनको दो परिस्थितियों में रखा जाता है। एक वृत्त बड़े गोले के अंदर तथा दूसरा वृत्त छोटे गोले के अंदर, यानी एक वृत्त होता है वो बड़े गोले के अंदर रखा जाता है और दूसरा वृत्त होता है वो छोटे गोले के अंदर रखा जाता है। बड़े गोले का वृत्त छोटे गोले के वृत्त से छोटा दिखाई पड़ता है। ये भी एक प्रकार का क्या है, भ्रम है। अगला है अर्नस्टीन भ्रम। इसमें मध्य का वर्ग कुछ विकृत दिखाई दिखलाई पड़ता है। क्या है, जो मध्य का वर्ग है कुछ विकृत अलग दिखलाई पड़ता है, यद्यपि वर्ग की चारों भुजाओं की लंबाई समान है, यानी कि वर्ग के चारों भुजाओं की लंबाई क्या है, समान है, लेकिन लेकिन क्या है, फिर भी विकृत दिखाई पड़ता है और सभी रेखाएं सीधी हैं। ये भी एक प्रकार का क्या है, भ्रम है। जालनर भ्रम, इसमें छोटी बड़ी सात रेखाएं होती हैं। इसमें क्या होती है, छोटी बड़ी सात रेखाएं होती हैं, बड़ी छोटी बड़ी छोटी ऐसी क्या है, सात रेखाएं होती हैं जो समांतर समानांतर होती हैं और एक ही दिशा में होती हैं, जो समानांतर होती है और एक ही दिशा में होती हैं। परंतु ऐसा प्रतीत होता है कि इन सात समांतर रेखाओं की दिशा अलग अलग है, लेकिन क्या हमको ये प्रतीत होता है कि जो सात रेखाएं हैं इनकी जो हमको दिशा है वो अलग अलग प्रतीत होती है। ठीक है, अगला है वुंट भ्रम। इसमें दोनों पड़ी समांतर रेखाएं यद्यपि बिल्कुल सीधी दिशा में होती हैं। क्या है, जो दोनों पड़ी होती समांतर रेखाएं वो बिल्कुल सीधी रेखा में होती हैं, सीधी दिशा में होती हैं, परंतु बीच में कुछ विकृत दिखलाई पड़, दिखलाई पड़ता है, यानी बीच में कुछ विकृत दिखलाई पड़ता है। मध्य में दोनों रेखाएं एक दूसरे की ओर सटती हुई दिखलाई पड़ती हैं। मध्य बीच में क्या है, मध्य यानी बीच में दोनों रेखाएं एक दूसरे की तरफ सटती हुई दिखाई पड़ती हैं। ठीक है, तो ये भी एक प्रकार का क्या है, भ्रम है। अब हम देखने वाले हैं भ्रम के सिद्धांत। ठीक है, आइए देखते हैं भ्रम के सिद्धांत क्या है। भ्रम के सिद्धांत, पहला है नेत्र गति सिद्धांत। पहला क्या है? नेत्र गति सिद्धांत। इसमें क्या है? ओवर के अनुसार यह सिद्धांत उद्दीपक से मिलने वाली सूचनाओं में निहित त्रुटियों द्वारा भ्रम की व्याख्या करता है। क्या करता है? सिद्धांत उद्दीपक से मिलने वाली सूचनाओं में निहित त्रुटियों, यानी सूचनाओं में निहित सूचनाओं में जो त्रुटियां होती हैं उन त्रुटियों द्वारा भ्रम की क्या करता है? व्याख्या करता है। ठीक है, इस सिद्धांत के अनुसार जब व्यक्ति किसी रेखागणित चित्र को देखता है, यानी इस सिद्धांत के अनुसार कोई भी व्यक्ति जब रेखागणित चित्र को देखता है तो उसके आकार तथा किनारों द्वारा, उसके आकार तथा किनारों द्वारा व्यक्ति की आंख की गति में कुछ परिवर्तन हो जाता है। व्यक्ति की आंख में क्या हो जाता है? परिवर्तन हो जाता है। इसके कारण व्यक्ति को भ्रम होता है। इसके कारण क्या होता है? व्यक्ति को भ्रम होता है। किसके कारण? व्यक्ति की आंखों में परिवर्तन के कारण। अगला है हमारा तदनुभूत सिद्धांत। ठीक है, इस सिद्धांत का प्रतिपादन लिप्स, लिप्स जो मनोवैज्ञानिक थे इसके, इसका प्रतिपादन करता है। ठीक है, इनके प्रयासों के फलस्वरूप हुआ। ठीक है, यह शास्त्रीय सिद्धांत है। यह क्या है? शास्त्रीय सिद्धांत है। इसके अनुसार रेखागणितीय चित्रों को देखते समय व्यक्ति में कुछ विशेष सांवेगिक स्थिति उत्पन्न हो जाती है। क्या हो जाती है? विशेष सांवेगिक स्थिति उत्पन्न हो जाती है, जिसके कारण भ्रम उत्पन्न होता है। जिसके कारण क्या उत्पन्न होता है? जिसके कारण भ्रम उत्पन्न होता है। यह सिद्धांत म्यूलर लायर भ्रम में कार्य करता है। यह सिद्धांत जो है म्यूलर लायर भ्रम में कार्य करता है। अगला सिद्धांत है हमारा क्षेत्र सिद्धांत, फील्ड सिद्धांत। ठीक है, इस सिद्धांत का प्रतिपादन गेस्टाल्टवादियों द्वारा किया गया। इस सिद्धांत का प्रतिपादन क्या किया गया? जो गेस्टाल्टवादी मनोवैज्ञानिक थे उनके द्वारा किया गया। इनके अनुसार भ्रम की, की स्थिति में उद्दीपक का पूर्ण क्षेत्र उद्दीपक के किसी एक भाग के प्रत्यक्षण को प्रभावित करता है। पूर्ण क्षेत्र के किसी एक, यानी पूरा कोई क्षेत्र होगा उसके एक भाग को क्या करेगा? प्रभावित करेगा। ठीक है, जब व्यक्ति किसी उद्दीपक चित्र को देखता है, यानी व्यक्ति क्या देखता है? उद्दीपक चित्र को देखता है, तो उस चित्र में संतुलन का एक बिंदु उत्पन्न होता है। ठीक है, जहां आकर्षण बल तथा विकर्ण, विकर्ण बल समान होता है। जहां क्या होता है? आकर्षण बल तथा विकर्ण बल, विकर्ण पे लगने वाला बल और आकर्षण बल क्या होता है? समान होता है। ऐसी दशा में यदि कोई दूसरा चित्र या रेखा उसमें जोड़ी जाती है, इस स्थिति में कोई भी दूसरा चित्र या कोई रेखा उसमें जोड़ी जाती है तो संतुलन में गड़बड़ी के कारण भ्रम होता है, तो उसका संतुलन बिगड़ जाता है और उसी कारण क्या उत्पन्न होता है? भ्रम उत्पन्न होता है। ठीक है, अर्नस्टीन भ्रम इसी कारण होता है। जो अर्नस्टीन भ्रम है वो किसका कारण होता है? इसी के कारण होता है। ठीक है।
अगला हमारा परिदृश्य सिद्धांत, इसे समरूपता सिद्धांत भी कहा जाता है। यानी परिदृश्य सिद्धांत को क्या कहा जाता है? समरूपता सिद्धांत। यानी समरूपता सिद्धांत भी आप लिखकर आ सकते हैं, ठीक है। इसके अनुसार भ्रम का कारण व्यक्ति द्वारा रेखाओं या चित्रों के मध्य एक विशेष परिदृश्य या पृष्ठभूमि देख, देखना होता है। क्या? एक विशेष परिदृश्य या पृष्ठभूमि देखना होता है, ठीक है। इस सिद्धांत के आधार पर म्यूलर लायर भ्रम की व्याख्या की जा सकती है। इस सिद्धांत के आधार पर म्यूलर लायर भ्रम जो है उसकी व्याख्या की जा सकती है। इसके ऊपर जो दिया है देखो, ये म्यूलर लायर भ्रम अभी मैंने पढ़ाया आपको, ठीक है। अगला है विभ्रांति सिद्धांत। इस सिद्धांत के अनुसार जब व्यक्ति भिन्न भिन्न रेखाओं का चित्र को देखता है, यानी कि जो इस सिद्धांत के अनुसार व्यक्ति क्या है, भिन्न भिन्न रेखाओं के चित्र को देखता है, उस वह उसका विस्तृत विश्लेषण करता है, वह उसका विस्तृत विस्तृत उसका विश्लेषण करता है, ठीक है, विस्तार पूर्वक, ठीक है। यह विश्लेषण के कारण उसे विभ्रांति या संदेह होता है। यह विश्लेषण जब करता है तो उसे क्या होता है, विभ्रांति होता है, संदेह उत्पन्न होता है उसके मन के अंदर, जिसके कारण भ्रम उत्पन्न होता है। जिसके कारण क्या उत्पन्न होता है, संदेह के कारण क्या होता है, भ्रम उत्पन्न होता है, ठीक है। अगला है गलत तुलना सिद्धांत। इस सिद्धांत के अनुसार भ्रम इस कारण होता है क्योंकि व्यक्ति अपना निर्णय आकृति के गलत हिस्से की तुलना पर, यानी क्या होता है कि कोई भी व्यक्ति होता है वो आकृति के गलत हिस्से की तुलना पर आधारित करता है, ठीक है। म्यूलर लायर भ्रम में यह सिद्धांत सटीक बैठता है। जो म्यूलर लायर भ्रम होता है उसमें यह सिद्धांत क्या है, सटीक बैठता है। अगला है हमारा आवासी दूरी सिद्धांत। इस, इसका प्रतिपादन काफमैन, जो काफमैन मनोवैज्ञानिक तथा राक मनोवैज्ञानिक ने किया है। यह सिद्धांत आकार दूरी अपरिवर्तनशील परिकल्पना से संबंधित है। क्या है यह सिद्धांत? आकार दूरी अपरिवर्तनशील परिकल्पना से संबंधित है। इस परिकल्पना के अनुसार यदि दो वस्तुओं की अक्षीय पटल प्रतिमा का आकार एक समान होता है, ठीक है, यानी दो वस्तुओं का प्रतिमा का जो आकार क्या है समान होता है, तो वह अधिक दूरी पर प्रतीत होती हैं। क्या है, जब तो वह क्या है, अधिक दूरी पर प्रतीत होती हैं। वह उस मूल वस्तु की अपेक्षा बड़ी लगती हैं। वह क्या है, जो दो रेखाएं हैं वो मूल वस्तु की अपेक्षा क्या लगती हैं, बहुत बड़ी लगती हैं जब वह कम दूरी पर हो, जब वह क्या हो, कम दूरी पर हो, ठीक है।
तो आज के इस आज के इस वीडियो में हम लोगों ने देखा है कि भ्रम क्या होता है, ठीक है। और मैं उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा बहुत अच्छे से। और देखते रहिएगा वीडियो, लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। हेलो हेलो।